गाइज माइनेम इस पुस्पराज केमट एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है वीडियो इडिटिंग टुटिरियल की एक नई वीडियो पर जहां मैं आपको आपकी मोबाइल फोन से वीडियो इडिटिंग करना सिखाता हूं काइन माश्टर एप की मदद से गाइस जैसे कि आपने अभी देखा मैंने अपने इस हाथ से अपने इस सिर को उठा कर अलग कर दिया और साइड में रख दिया ठीक इसी तरीके से यदि आप भी वीडियो इडिटिंग या फिर वीडियो बनाना चाहते हो और लोगों को सौक क करना चाहते हो तो इस वीडियो को बीना इस कीप के लाश्ट तक जरूर देख गाइज सबसे पहले आपको आउट्डूर में जाकर एक वीडियो सूट कर लेना है फिर इसके बाद आपको अपने स्मार्टफोन से काइन माइस्टर एप को ओपन करना है तो यहां क्रियेट न इस वीडियो के टाइम लाइन के सुरूपे आ जाना है और यहां आने के बाद लेप्ट साइड यह जो आइकन दिखाई दे रहे हैं आप लोग देख पाऊगे इस पे क्लिक करना है और यहां से आपको सिंपली कैप्चर एंड सेव पे क्लिक कर देना है तो हमने अभी इस व पकड़कर उठाने की कोसिस कर रहे हो तो आपको धीरे धीरे यह चीज करते जाना है दोस्तों तो जैसे कि मैं यहां इस एंगल पर आके अपनी सिर को उठाने की कोसिस कर रहा हूं बस यहीं पर आके आप भी रुख जाना है और इसके बाद आपको सिंपली इस लेयर पे क्ल करना है और यहां से आपको यह जो handwriting का color है आपको इसको green choose कर लेना है यह दूसरे color में भी हो सकता है आपके काइन master app में और यहां जो handwriting का save है वो आपको simply गोला वाला save select कर लेना है तो यहां हमने select कर लिया और आपको साइड में कहीं भी उस गोले वाले को एक बार से यहां गोला टाइप कर लेना है और उसके बाद आपको simply right पे क्लिक करके फिर एक बार यहां नीचे handwriting दिखाई दे रहा है इस पे क्लिक करना है और इस handwriting को आपको simply आपके सीर के पास ले जाके इसको ठीक से adjust कर लेना है आप जितनी बार इस वीडियो को edit करोगे और देखो कि उतनी बार आपको अच्छे तरीके से editing करना आ जाएगा दोस्तों आपको इसको अच्छे से setup करना है ताकि आपका सिर जो है दिखाई ना दे फिर इसके बाद आपके नीचे handwriting पे क्लिक करना है और इसको खीच कर इसका timeline बढ़ा लेना है दोस्तों जहां तक आपका वीडियो है वहां तक इसको लेके चले जाना है फिर इसके बाद आपको starting point पे आ जाना है इस handwriting के timeline पे और इसको आपको एक बार play करके देख लेना है कि कहीं आपका सिर तो नहीं दिख रहा यह चीज करने के बाद आपको एक और important चीज बताना चाहूंगा तो आपको सबसे पहले इधर आना होगा और यहां आपको इस position का आपको एक और photo click करना होगा दोस्तों फिर इसके बाद आपको इस icon पे click करना है और यहां से capture and save पे click कर देना है तो इसका भी photo click हो जाएगा और gallery में save हो जाएगा तो आपको करना क्या है यह picture जो अभी हमने यह वाला click किया है इस picture को आप simply pizza type या फिर eraser app के थुरू आपको simply erase कर लेना है और आपको अपना सिर्फ और सिर्फ सिर को बचा कर रखना है यदि आप लोग background erase करना नहीं जानते हो तो मुझे नीचे comment करके ज आपको create a new पे फिर से click करना है और यहां आपको aspect results चूज कर लेना है एक बार फिर से और यहां next पे click करना है इसके बाद आपको यहां media चूज करना होगा ध्यान देना दोस्तों यहां हमको उस photo को चूज करना है जिस photo हमने सबसे पहले capture किया था उसी वीडियो से जिस वीड timeline आपको बढ़ा देना है यहां से आपको फिर layer पे click करना है और अभी हमने जिस video को export किया है उस video को हमें select कर लेना है फिर इसके बाद आपको simply यहां इस वाले icon पे click करना है यहां देख पाओगे कहींची के right side में दिखाई दे रहा है तो इस पे click करना है और इसके बाद background का जो timeline हो कितना बड़ा है तो इसको आपको simply यहां से इसका timeline को पूरा आपके layer के बराबर कर लेना है फिर आपको इस video को scroll करते जाना है करते जाना है और आपको देखना है कि कहां आप अपने सिर को उठाने की कोशिस करते हो वहां आपको stop कर देना है यह जो green color का गोले का निसान आ रहा है उससे थोड़ा पहले आपको वीडियो को stop कर देना है यहां फिर इसके बाद आपको simply layer पे क्लिक करना है और यहां से आपको आपके face का photo select कर लेना है तो इस photo को मैं eraser app से edit किया हूं दोस्तों और इसको फिर यहां लाके आपके face के उपर लगा देना है एकद उतना जाद इस पर work करोगे उतना जाद आपको experience बढ़ते जाएगा और उतने ही अच्छी तरीके से आप video editing करना सीख जाओगे और सबसे important चीज़ जो कि मैं आपको थोड़ा बढ़ाना भूल गया तो आपको simply इस video को थोड़ा बढ़ाते जाना है इस first layer पे आपको click करना है फिर उसके बाद आपको इस layer पे click करना है इस face वाले layer पे और इसके timeline को video के ending तक बढ़ा के रख देना है फिर इसके बाद इस layer की starting point पे आ जाना है और आपको इस face वाले layer पे click करना है और यहां से आपको इस left side बेच आभी का icon दिखाए दे रहा है इस पे click करना है यहां से अ important editing start होता है दोस्तों तो यहां आपको ध्यान देना है तो यहां आपको थोड़ा थोड़ा करके video को बढ़ाते जाना है और देखना है कि आपका हाथ यहां उठ गया है तो आपको simply इस face को हलका से उपर कर देना है यह देखे फिर इसके बाद आपको video को थोड़ा से बढ़ा और जैसे जैसे आपका हाथ हिलता है वैसे इस फेस को भी आपके हाथ के उपर लेके चले जाना है फिर इस वीडियो को थोड़ा से बढ़ाना है इस तरीके से और आपको अपने हेंड पर ध्यान देना है कि आपका हेंड किधर चला गया और वहीं आपको इस फेस को लेके चले जो देखेगा दोस्तों फिर जब वीडियो के एंडींग में पहुंच हो तो आपको सिंप्ली यहां अएंड की तरह इसक्रॉल कर के यहां आपको इस यहां right click कर देना है फिर आपको चेक करना है वीडियो को start करके कि आपका जो वीडियो editing क्लियर तरीके से हुआ है यहां वीडियो को एक बार फिर से प्ले करके देखते हैं तो यहां हमने अपने शीर को अलग करना सीख लिए जब आपको वीडियो एडिट हो जाए तो सिंपली आप यहां इस एक्सपोर्ट वाले आइकन पर क्लिक करके यहां से आपको सेफ कर लेना है गाइस अगर यह वीडियो आपको इन्फोमेटरी लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजि